हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे Vanilla Custard Cake या स्पंज केक भी आप इसे बोल सकते हैं। देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या सामग्री लगेगी। पहले हमें इसके लिए लगेगा milk powder. One fourth cup milk powder लिया हुआ है, वन फोर्थ कप कस्टर्ड पाउडर है, वन थर्ड कप शक्कर का बूरा, मिल्क मेड है आधा कप, आधा कप घी या मक्खन, एक कप दूध, एक कप मैदा, बेकिंग पाउडर। ये मैंने टीन में बटर पेपर लगा के इसको ग्रीस कर दिया है और ये सोडा है। हमें डेढ़ चम्मच बेकिंग पाउडर लेना है और आधा चम्मच सोडा का यूज़ करेंगे। आइए हम बैटर बनाते हैं। पहले हम सारी चीज़ें छान लेते हैं। जितनी भी सूखी सामग्री हम इसमें डाल लेंगे। सारी सूखी सामग्री को इसमें डाल लेना है और इसे अच्छे से छान लेना है। सभी सूखी चीज़ें हम मिला लेंगे। इसमें हम बेकिंग पाउडर भी डाल देते हैं। मैंने one one teaspoon baking powder लिया है और आधा टी स्पून हम लेंगे बेकिंग सोडा और इसे भी अच्छे से छान लेंगे। इन्हें सभी को अच्छे से छान लेना है। अब जो हमने गीली सामग्री जो हमारी है मिल्क मेड, घी और दूध, हम इसे मिक्स कर लेंगे। पहले मिल्क मेड ले लेते हैं, इसे में घी डाल देंगे। घी डाल के आपको थोड़ा सा फेंटना है। घी डाल के आप इसे अच्छा सा फेंट लें। ये केक बहुत जल्दी बन जाता है और टेस्टी भी बहुत लगता है। आप इसे बिना आइसिंग के भी खा सकते हैं। इसे फेंट लिया है। अब हम जो एक कप दूध लिया था वो इसमें पूरा मिक्स कर देंगे। और जो हमने सूखी सामग्री को छान के अलग रखा था उसको हम इसमें धीरे धीरे मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो इसमें फ्रूट भी मिक्स कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट मिक्स कर सकते हैं, कलर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको रेड वेलवेट केक बनाना है तो आप इसमें रेड कलर का यूज़ कर लें। ये केक बहुत ही स्पंजी बनता है। अब हम सूखी सामग्री को इसमें मिला लेते हैं। धीरे धीरे करके सारी सामग्री को एक साथ नहीं मिलाना, धीरे धीरे मिलाना है।
आप इसे माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं और कढ़ाई में भी, गैस पे भी बना सकते हैं। माइक्रोवेव में भी ये केक 180 डिग्री पे 25 मिनट में बन जाता है और गैस पर भी ये 25 मिनट में बन जाता है स्लो फ्लेम पर। ज़्यादा टाइम नहीं लगता और ये बनता भी बहुत स्पंजी है। इसमें हमने कस्टर्ड पाउडर का यूज़ किया है, इसलिए हमने इसमें वेनिला एसेंस नहीं डाला है क्योंकि कस्टर्ड पाउडर वो वेनिला कस्टर्ड पाउडर ही है, उसमें वेनिला का ऐसे फ्लेवर है। ये अच्छे से तैयार हो गया। देखो इसका बेटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की होना चाहिए। अब हम इसे बेक कर लेंगे, टीन में डाल लेते हैं। टीन को आप पहले से ग्रीस करके रखें। और हाँ, आप जब भी बर्तन को गैस पर रखिए तो उसको पहले प्री हीट प्री हीट ज़रूर कर लें, क्योंकि माइक्रोवेव को भी पहले प्री हीट करना रहता है दस मिनट। ऐसे ही आप जब गैस पर भी कढ़ाई या कोई बर्तन में केक बना रहे हो तो आप उसको भी पहले प्री हीट कर लें, क्योंकि अगर आप प्री हीट में बर्तन में आप केक रखेंगे तो जल्दी से फूल जाएगा, वरना केक फूलेगा नहीं और वो बैठ जाएगा। इसे हम थोड़ा सा टैप कर लेते हैं दोनों हाथों से, क्योंकि इसके अंदर जो एयर बबल होंगे वो निकल जाएंगे। अब हम इसे बेक करने रखते हैं। मैंने एक चौड़े मुँह का बर्तन लिया है, उसमें मैंने एक कटोरी नमक डाला है और नीचे एक रिंग रखी है। आप चाहे तो एक प्लेट रख सकते हैं। ये प्लेट इसके ऊपर हमने हमारा जो टीन था बेटर का वो हमने रख दिया है। इसे हम ढक देंगे। इसे स्लो फ्लेम पे बनाना। मेरे दो गैस दिख रहे हैं, मैंने छोटे वाले गैस पे रखा है, उसको भी स्लो रखा है मैंने। स्लो गैस पे पच्चीस मिनट बन जाता है। देख लीजिए केक पच्चीस मिनट हो चुके हैं और इस चाकू बिल्कुल सूखा निकला है। ये देखिए केक बन के तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही इसे हम डीमोल्ड करेंगे। गैस भी बंद कर दिया है। इसे ठंडा होने देते हैं। ये ठंडा हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। पहले आप चाकू से देखिए, इसने अपना सारे कोने छोड़ दिए हैं, बर्तन का कोना छोड़ दिया है। फिर भी आप एक बार इस पर चाकू की किनार से इसको अच्छे से निकाल लें। इसके बाद इसे डीमोल्ड करें। इसके ऊपर एक प्लेट रख दें आप। प्लेट रख के टीन को उल्टा कर दें। केक आसानी से निकल जाएगा क्योंकि नीचे बटर पेपर लगाया हुआ है तो ये बहुत आसानी से डीमोल्ड हो जाएगा। देखिए निकल गया है। अब हम बटर पेपर हटा देते हैं। धीरे से आप बटर पेपर को हटा दें।
इसे हम सीधा कर लेंगे। वापस से इसके ऊपर एक प्लेट रख देंगे और इसे फिर इसे पलट लेंगे हम। देखिए, केक बन के तैयार है। ये स्पंजी भी बहुत बना है। आप सिर्फ टेम्परेचर का इसमें ध्यान रखें। बीच में केक एक दो बार चेक करें। ये बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ है, बहुत कम टाइम में बन गया है। मैं आपको इसे काट के बता देती हूँ। ये बहुत इजीली कट गया है। ये बहुत सॉफ्ट बना है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है। मैं इसे कितना दबा रही हूँ, ये वापस फूल रहा है। ये बहुत अच्छा बन के तैयार हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.